तो जैपुर से बड़ी जानकारी आपको देदे आपको बता दे कि हिट एंड डन एक्ट स्ट्राइक से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट सामने आ रही है कमर्शियल वाहन संगठनों में मतभेत कुछ कमर्शियल वाहन संगठन जारी रखेंगे और ये काज़ वरा है कि कु कमर्शियल वाहन संगठनों में अब मतभेत देखने को मल रहा है जादा जानकारी के लिए समधाता आसिफ हमारे साथ लाइफ जोड़े हुए है उनी कारूप कर लेते हैं आसिफ देखें अभी कुछ दिनों से जो तस्वीरे निकल करके सामने आई थी उसमें ये देखने को मिला था कि हर्टाल देखने को मिला था अब ये तस्वीरे निकल करके सामने आ रही है कि कुछ संगठन कह रहे हैं कि हम स्ट्राइक करेंगे और कुछ ने तो अभी यहाँ पर बात मान लिए क्या अपडेट अफिलाल और आपके बैग्राउंड में कुछ लोग नज़र आ र कुछ संगठन कुईट कर गये थे क्योंकि इस कानुन को लगबग अभी होल्ट पर डाल दिया गया है ट्रांस्पोर्टर की समस्याओं को सुना जाएगा लेकिन राजधानी जैपूर के अंदर अभी भी कुछ संगठन जो है वो इस बात पर आड़े हुए यहां जो है वो लगबग कुईट कर गये थे आप अभी भी जो है वो आड़े हुए क्यों यह सिर्फ सरकार ने मिस गाइड किया गया है सरकार ने ब्रहमित करने के लिए संग्ठनों में फाड करने के लिए जबकि हमने आंदोलन की चेताव निदी थी की तेहीं तारिको जेपूर बंद रहेगा अठारा भी संग्ठन है सभी साथ में रहेंगे लेकिन रात को ग्यारा बजे केंदर सरकार के दुआरा एक साल चली गई है और चाल के माद्यम से लोगों को कन्फूशन की पेदा किया गया है कि हर्ताल जो आपका हिट एंड रन जो कि वो उन्होंने धारा पूत्रे में उनको दो फाड करने के लिए उन्हें में अंडर्स्टेंडिंग पैदा गर दी अभी आपकी मुलाकात किसे होने जा रही है अभी हमारी साथ मीटिंग हो रही है कल कमीशनर साथ से भी मीटिंग होई थी हमने सभी संग्ठनों ने दो टूक जबाव दिया था कि जब तक हमारे को हिट एंड रन जो यह नया कानून मना है अगर इसको वापस नहीं लिया जाता है तब तक हरताल है निरंतर जारी रहेगी दिलिप जी रात को कुछ संगठन जो आपके साथ 18 संगठन थे कुछ क्वीट कर गये हैं आप अभी यहाँ पर बने हुए हैं आप साथ कितने संगठन हैं इस समय हमारे साथ में करीब 14 संगठन अभी है वह टूइट करने का मतलब भी में रता है ना रात को ग्यारा बजे बाद में ऐसी अफवए फेलाई गई कि सरकार ने जो आपका एक्ट लागू हुआ था उसको रद कर दिया गया उसको वापस निरस कि लेकिन केंद्र सरकार ने यह चाल चल करके सब में दो फार करने का परियाज करें लेकिन ऐसा कुछ नहीं है सुबह वापस वीडियो जारी कर दिये गए अभी मीनी बस वालों भी हमारे साथ हैं मेजिक ओटो वाले भी हैं ट्रक वाले भी हैं सारे के सारे ड्राइवर हो रहा है उसके बाद में निनने लिया जाएगा कि अगर केंद्र सरकार आज यह जो कानून बनाया है इसको वापस ले लेती है अगर नहीं नेरती है तो आगे भी यही रण नेती रहेगी जारी रहेगा नेरती यह हमारे साथ जो है वो टैक्सी एसोशेशन की लोग है और यह कहना है कि इनके साथ अभी भी 14 संगठन है अलंकी बंद जैसा जो है वो कुछ नजर नहीं आ रहा है बावजुद इसके इनका यह कहना है कि इस कानून पर बादचीत ना हो इस कानून को बिल्कुल आसिफ बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर नजर आ रहे हैं और कौन कौन से संगठन अभी इसमें शामिल है असिफ और यह भी कहा जो रहा है कि अलगतार बातचीत का दौर भी चला लेकिन बात बंते हुए नजर नहीं आए शोटरिय से पूछ लेते हैं आद दिलिप जी यह बताईए कौन-कौन से संगठन आपके साथ है उनका नाम बताईए कितने आप कहरें 14 संगठन है आजे चौदा संगठन आपके साथ है कौन कौन से संगठन साथ है हमारे साथ में मैजिक ओटो आगे जैबपूर सहर के अंदर चलने वाली मीनी बसे आ गई जे रेलवे स्टेसन है वो आ गए इसमें हमारी ड्राइवर यूनियन ने तीन संगठन बने वो सारे आ गए हमारे जो एरपोर्ट वगरा वो आ गए हमारी जो टेक्सी यूनियन है वो आ गई इसके अंदर मेजिक ओटो वाले ये सामने खड़े हैं मीनी बस वाले खड़े ऐसे करके 14 संगठन ओला उबर वाली वो सामने गाड़ियां खड़ी है सब के सब जिन जैसे लोगों को वापस जानकरी म लेकिन 14 संगठन इनके साथ हैं हालनकि शूती जैसा कि मैंने शहर का जायजा लिया उसके मुताबिक अगर मैं आपको बताओं तो बहुत ज्यादा जो है वो बंद का असर यहां पर नजर नहीं आ रहा है लेकिन बावजुद इसके इनका ये कहना है कि ड्राइवर्स इनके स परेटकों के लिए गाडिया चलती टेक्सी एसोसेशन है वो इनके साथ में और रात को जो वारता हुई थी उसके बाद में जो है कुछ संगठन इस हर्टाल से बाहर चले गए थे आज इनका ये कहना जो 14 संगठन यहां पर मौजूद है कि ये बंद रखेंगे और आज रा प्रभावित हुई थी तो आज भी अगर ये लोग बंका आवान करेंगे तो आज भी यतायात पर कहीं नकी प्रभाव पड़ेगा और क्या कोई रूट भी डाइवर्ट किया गया ऐसे कोई अपडिट आपके पास शुति ऐसी कोई खबर फिलाल राजधानी से सामने नहीं आ रही है कि किसी रूट को डाइवर्ट किया गया बलकी मैं आपको बताऊं कि राजस्थान रोडवेज के अमडी नतमरडल में साफोप पर राजस्थान रोडिज द्राइवर्वर्स को ये खिडाये दी है खड़े निर्देश्ट ये कि किसी तरह के प्रदशन या हटाल में शामिल नहीं होना है अगर ऐसा हुआ तो उनके खिलाफ कारवाई की जाएगी और अगर राजधानी के ट्रैफिक को देखा जाए ट्रैफिक जो है वो बदस्तूर जा रही है वैसा का वैसा ट्रैफिक जाम आम दिनों में सडकों पर देखा जाता है वो जाम अभी भी लग रहा है लेकिन कुछ संगठन जो हैं उनकी आप कह सकती है कि कुछ हजार गाडियां जो हैं इसके अंदर शामिल है क्योंकि ट्रैफिक और गाडियां बहुत ज़्यादा है लिहाजा ये